Hello everyone, welcome to IFAS। कैसे हैं सब लोग? आई होप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपना प्रिपरेशंस भी कर रहे होंगे। तो आज मैं आप सबके साथ जुड़ा हुआ हूँ 13 रीजंस वाई। तो आप सबने तो वो वेब सीरीज देखा ही और देखा ही होगा नेटफ्लिक्स में 13 रीजन वाई। तो आज हम उसी, उसी के, उसी के माध्यम से आज हम जानने वाले हैं, रिलेट करने वाले हैं कि 13 reason why you should write UGC NET exam. तो क्या है वो 13 रीजन जिसके लिए आपको UGC NET exam देना चाहिए और क्या है इसके फायदा, फायदेमंद क्या है इसके, आज वो सब हम देखने वाले हैं। ओके, चलिए तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले फटाफट से इस सेशन को जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनके साथ शेयर कीजिए, जिनको भी UGC NET exam देने का सोच रहे हैं, इनके फायदे क्या है, एडवांटेजेस क्या है, उनके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक, क्लिक कर लीजिए ताकि सबसे फर्स्ट सबसे तेज नोटिफिकेशन आपको IFAS की तरफ से मिलते रहेगा। ओके, और लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। चलिए, तो 13 रीजन क्या है, वन बाय वन हम सबको देखते हैं। तो देखिए, मैं पूरा पॉइंट बाय पॉइंट यहाँ पे 13 रीजन वाई आपको ये एग्जाम देना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहला पॉइंट है एलिजिबल फॉर जेआरएफ। ओके, तो अगर आप UGC NET exam देते हो, क्लियर कर लेते हो, तो आप जेआरएफ कर सकते हो, JRF Fellowship हो सकते हो। यहाँ पे आपको गवर्नमेंट से स्टाइपेंड भी मिलेगा। ओके, तो रिसर्च के साथ साथ आपको यहाँ पे फेलोशिप के पैसे भी मिलेंगे। ओके, अगर आप रिसर्च लाइन में इंटरेस्टेड हो then you should definitely write this exam. उसके बाद आता है आपका work in top laboratories. Okay, तो जितने भी बड़े-बड़े laboratories हैं, जितने बड़े-बड़े लैब है, वहां पे आपको काम करने के लिए मौका मिलेगा, वहां पे आप काम कर सकते हो, गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स में काम कर सकते हो। ओके, तो एक सरकारी नौकरी भी आपके पास हो जाएगा। उसके बाद आपको Assistance Professor बन सकते हो दुनिया के, इंडिया के जितने भी बड़े-बड़े Top Universities हैं, अगर आप UGC NET exam clear कर लेते हो तो Assistance Professor बन जाओगे। ओके, उसके बाद अगर आप कहीं पे पहले से आप जॉब में कर रहे हो या फिर क-, पहले पे, पहले से कहीं पे पीएचडी कर रहे हो, रिसर्च वर्क कर रहे हो, तो अगर आप ये एग्जाम को क्लियर कर लेते हो तो आपका प्रमोशन भी हो सकता है। ओके, जेआरएफ से आप सीनियर रिसर्च फेलोशिप भी, फेलो, फेलोशिप भी कर सकते हो। उसके बाद आपका higher preference in any job opportunity, उसके साथ साथ आपको और भी आपको जॉब एक्सपांशन हो जाएगा, और भी आपको अपॉर्चुनिटीज मिल जाएगा। आ, कोई भी लाइन ऑफ इंटरेस्ट में आप जा सकते हो, तो अपॉर्चुनिटीज आपके और भी खुल जाएंगे। उसके बाद देखिए, opportunities to join PSUs, PSUs में भी आप ज्वाइन कर सकते हो। तो बहुत सारे एग्जाम होते हैं, जैसे मैनेजमेंट हो गया, आ, लेबर वेलफेयर हो गया। अगर यहाँ पे आप एग्जाम देते हो और क्लियर करते हो तो बहुत सारे पीएसयूज होते हैं जो हायर करते हैं on the basis of score card of the, uh, student. अगर आपने अच्छा स्कोर किया होगा उस UGC NET exam में तो डेफिनेटली आपको, uh, वहां पे एज अ ट्रेनी भी आप ज्वाइन कर सकते हो पीएसयूज में। ओके, उसके बाद, uh, you can become an author, यहाँ पे आप अपना बुक पब्लिश कर सकते हो, ऑथर बन सकते हो, ये भी बहुत बढ़िया opportunity है। आप या इसके साथ साथ आप अपने खुद के laboratory भी ओपन कर सकते हो, establish your own laboratory, lab open कर सकते हो आप।
ओके, यहाँ पे आप गाइड बन सकते हो, मेंटर बन सकते हो, दूसरे दूसरे स्टूडेंट्स को गाइड कर सकते हो, मेंटर कर सकते हो, जो भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं UGC NET exam के लिए, उनको प्रॉपरली गाइड कर सकते हो, मेंटरशिप प्रोवाइड कर सकते हो। उसके साथ साथ you can also work as a freelancer for many companies. तो बहुत सारे फ्रीलांसिंग जॉब्स होते हैं जहां पे आप काम कर सकते हो इन रिसर्च एरिया और या फिर एजुकेशनल एरियाज में आप उनको एज अ फ्रीलांसर भी वहां पे जॉब कर सकते हो। Work as an educator, आप एज एन Educator भी वर्क कर सकते हो। बहुत सारे एडुटेक फॉर्म्स होते हैं जहां पे एज एन Educator या फिर एज एन टीचर आपको हायर किया जाता है, so that you can guide, so that you can mentor कर सकोगे जो आगे आने वाले एस्पिरेंट्स हैं, आने वाले एस्पिरेंट्स को आप प्रॉपरली गाइड, मेंटरशिप प्रोवाइड कर सकते हो। ओके, डायरेक्ट अगर आप UGC NET exam क्लियर करते हो तो आप डायरेक्टली पीएचडी के इंटरव्यू एग्जाम में जाके बैठ सकते हो। जैसे बहुत सारे बड़े बड़े यूनिवर्सिटीज होते हैं जिनके भी खुद के एग्जाम्स होते हैं, उनके एग्जाम में भी रिटन एग्जाम होते हैं, बट अगर आपने UGC NET exam क्लियर किया हुआ है तो डायरेक्टली आप जाके उनके इंटरव्यू में बैठ सकते हो। बस आपको इंटरव्यू देना है, इंटरव्यू अगर आप अच्छा कर लेते हो तो डायरेक्ट आप पीएचडी में भी एनरोल कर सकते हो। तो ये एक बहुत बड़ा फायदेमंद है आपके। उसके बाद आ, उसके बाद यहाँ पे जैसे लिखा है some government bodies recruit directly for assistant professor like RPSC, UPSC, UPHSC and many more. तो जैसे आरपीएससी के भी पोस्ट निकलते हैं, बहुत सारे पीसी पीए पीएससी एग्जाम्स के पोस्ट निकलते हैं जहां पे Assistance Professor के पद के लिए रिक्रूटमेंट निकलते हैं, तो वहां पे डायरेक्ट लिखा रहता है UGC NET क्वालिफाइड, उनका क्राइटेरिया वहां पे लिख दिया लिख दिया जाता है कि UGC NET qualified students needed है। तो अगर आप UGC NET exam क्लियर किए हो तो आप वहां पे भी डायरेक्ट इंटरव्यू में बैठ सकते हो, वहां पे भी वैकेंसी निकलेगा तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये थे 13 फायदे जो कि मैंने आपको बता दिया है। तो अगर आप सीरियसली आप अगर अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहे हो एज एन Assistance Professor या फिर एज एन रिसर्चर, ओके, तो इन तेरह चीजों को आप कर सकते हो अगर आपके UGC NET exam क्लियर हो जाते हैं। Okay, so that's all from my side. Thank you very much everyone for joining with me. तो अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा तो do share with all your friend, जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनके साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह बने रहिए हमारे IFAS के संग। Thank you very much and happy learning to all of you.